हलो सश्रीकाल की हाल चाल है आज मैं थोड़ेनल शेयर करन जारी है जी पनीर बुर जी आज जो मैं रेसेपी बना रही हुना बहुत ही मज़ेदार आज मैं आदी हिंदी में बताऊंगी और आदी पंजाबी में बताऊंगी कुछ वीवर्स है मेरे उन्होंने बोला जी तक सी कहलत है पनीर पूरची केल टेल सड़ा गर्म हो चुक है और जैसे हम हिंदी में बोलेंगे लike्यू उन्हों अपोन कुस्टा की गर्म हो चुक है और इसमें मैंने प्यास कशा एसे काले लम्बा लम्बा काट के डाल दिया असाथ में बैल गर्साइस ने में टाल दिय जादा नहीं ब्राउन करेंगे तो एदेखो जी हलका हलका ब्राउन हो चुके है इसे नाली असी है अधरक लेसन एड़ करदांगे मतलब अधरक लेसन की पेस्ट हम इसमें डाल देंगे और यह थोड़ा पुल लेने हैं क्योंकि अधरक लेसन था थोड़ा कच्छा पन जड़ा ओशी निकालना है थे ज्यादा भी नहीं पाना है अधरक लेसन बस हारली अध्डा चमच अधरक लेसन का आप इसमें एड़ कर ले और इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे जी बोर्टेस जी आमयें, ते अशिवेना नो थोड़ा चाब पूर ले नयां जादा निया बुलने और मेति भी हमने थोड़ीसी मूल ले हैं और इसके साथ अब हम अइ्ड करदेंगे जी नमक को, यह पादेता जीन नमक थोड़ी हल्दी ते थोड़ी ज॑ राल शालक्त पहता मे मिर्चावी कटके पादेन्याने तो तो एई डाल दिये जिन हमने इसमें मिर्ची, हल्दी, नमक थोड़ा सा बूल लेते हैं और इष्केसा Compact हमें का थोड़ा सा पानी अट कर देंगे क्योंकि हमारी मिर्चे सजान χें जलने नी चाहिए लिए हम थोड़ा सा सा इसमें सौफ्ट हो जाता है जब हम इसमें पानी डालते हैं तो प्यास भी हो चुक है अच्छे से यह मसाले व्यरा हो चुक है क्या हम इसमें टमाटर बिल्कुल यह एड कर रहे हैं और इसके साथ हम डाल देते हैं जी पनीर को देखो जी पनीर भी असी पा दिता है ते बस असी हुन पनीर नो पुन है थोड़ी देल लो जी बस थोड़ी देल इसे हम बून लेंगे और इसके साथ आप ये देखें जी मैं तो तीन हरी मिर्च को ऐसे काट के डाले हूँ अगी हरी मिर्च थोड़ा जा और पुन लएने है ती असी स्वीच उनकी पाना है मैं स्वीच थोड़ा जा दूद पांगी मतलब मैं इसमें थोड़ा सा दूद एट करूंगी और दूद डालने से क्या हुता है अगर आपके बस मलाई है तो आप वह पी आड़ कर सेते हैं बह लास्ट इच पानने है जी थोड़ा जग के ओधा चमाची का ते ऐसाड़ी मज़ेदार टेस्टी टेस्टी पनीर बुर्जी रड़ी होगी है जी आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा गरमसाला भी आड़ कर सकते हैं जोईस आपके हैं लेकिन मैं इसमें बस कुछ ने आड़ कर जी राट किया है और ये देखो जी हमारे मज़ेदार टेस्टी टेस्टी पनीर बुर्जी एकदम रड़ी होगी करते हैं से डी शाउट आप इसे ब्रेट के साथ परांटे के साथ पूरी के साथ जैसे खाना चाहा पिसे खा सकते हैं इतनी टेस्टी है साथ में थोड़ा सा करेले अचार और बस इसका जो टेस्ट वो दूगना हो जाएगा आप इस रेसिपी को जरू ट्राइक करना मुझे कॉमेंट करके बताना आपको इस रेसिपी कैसी लगी है और फिर आप इसे बनाए खाए एंजॉय करें मिल दियां जी एक नई वीडियो नाल तब तक अपना ध्यान रखें लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कॉमेंट करके मुझे बताना आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी थैंक यू सो मच पर वाचिंग